इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ ICAI के बच्चों के लिए So what to do if you not get your photo and signature in your admit card आप क्या करोगे अगर आपका signature और photo आपके admit card में अगर नहीं मिला होगा तो इस पर मैं बात करने वाला हूँ ठीक है अगर आपका photo signature मिला है तो कोई attention नहीं लेना है आप अपने इत्मिरान से जाओ color या black and white जिस तरीके से निकालना है आप निकाल करके उसको दो पेज निकाल लेना दो या तीन पेज निकाल लेना और उसको आप अपने examination में जाकर के आराम से ले जा सकते हो बर उन बच्चों का क्या जिनका photo signature नहीं मिला हो तो वहाँ पर आपको photo लगा लेना है अपना signature उसी page में कर लेना है जो vacant है admit card का करने के बाद आप किसी ICAI के member पास जाओ किसी भी ICAI आपका घर में भाई में कहीं भी हो जाकर करके उनका signature और stamp ले लो बात खतम So we are talking about the photo and signature You get the photo from a single piece मतलब जिस तरह का photo आप अपने admit card पर वहाँ पर लगाओगे उस photo का extra photo अपने पास रखना जब exam center जाओगे तो आप यहाँ पर मैंने बोला दो गो print out निकाल लेना फिर से बोल रहा हूँ दो गो print out निकालना admit card और एक अपने पास रखना और एक exam center में आपका submit हो जाएगा और proof में वहाँ पर क्या-क्या मांगा जाता है exam center में क्या-क्या proof देना पड़ता है उस पर मैंने detail video बना रखा end card पर आ रहा होगा आप उस video देखकर के समझ जाओगे क्या-क्या proof और क्या-क्या चीज ले करके जाना होता है ICAI के exam center में ठीक है और अगर इस से regarding कोई भी doubt है तो आप comment करके पूछ सकते हो hope so यहाँ पर आपको सारा चीज़ पता चला गया होगा और कोई doubt अगर आपकी दिमाग में रह गया thank you for watching for more update subscribe KCI thank you everyone